Hello dear learners, welcome to ias sure shot. मेरा नाम है Mayuri Bhagwani और आज की डेट है 28 February. 28 February के the Hindu newspaper को एनालाइज कर रहे हैं और इस the Hindu के एनालिसिस के साथ साथ हम जितने भी current affairs news में हैं उन सभी को साथ के साथ एनालाइज करते हुए चलेंगे। और आज का एक बड़ा मुद्दा है that did China leak corona virus into the world. अब आप सोचोगे इतने टाइम के बाद अब ये मुद्दा क्यों उठा है? कोविड नाइन्टीन को गए हुए लगभग साल भर, एक डेढ़ साल हो गया, अब ये मुद्दा फिर क्यों उठ रहा है? ये मुद्दा फिर से इसीलिए उठ रहा है क्योंकि यूएस की एक मेजर साइंटिफिक रिसर्च एजेंसी है और इस साइंटिफिक रिसर्च एजेंसी ने ये दावा किया है, ये क्लेम किया है कि कोरोना वायरस, कोविड नाइन्टीन वाला जो वायरस था वो चाइना की ही एक लैब से लीक हुआ था। तो चाइना की इस लैब लीक थ्योरी जो है, कोरोना वायरस की ये जो लैब लीक थ्योरी है, इसको फिर से कंफर्म किया है यूएस की एक साइंटिफिक रिसर्च एजेंसी ने। तो बेसिकली चाइना इससे बहुत चिढ़ गया और चाइना ने क्या-क्या अपनी यहाँ पर रिस्पॉन्स दिया, क्या-क्या प्रतिक्रिया दी, इसके बारे में बात करेंगे, पूरे मुद्दे के बारे में बात करेंगे। साथ ही कई सारे और इश्यूज के बारे में बात करेंगे, जैसे कि एक बुद्धिस्ट स्तूपा मिला है अभी अभी, ठीक है, कहाँ मिला है ये? उड़ीसा में मिला है। इसी के साथ में ईडी, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को क्या गवर्नमेंट मिसयूज कर रही है अपने अपोजिशन के खिलाफ, इसके बारे में बात करेंगे। अग्निपथ स्कीम और अग्निवीरों के बारे में दिल्ली हाईकोर्ट ने क्या कहा है, इसके बारे में बात करेंगे। ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स नए क्या आए हैं, क्या उसमें खामियां हैं, क्या अच्छाइयाँ क्या बुराइयां हैं, उसके बारे में बात करेंगे। और इन सभी के साथ आगे बढ़ते हैं और आज के इस एनालिसिस में बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि सिर्फ और सिर्फ आपके पास 90 डेज बचे हैं और इन 90 डेज में आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए यूपीएससी प्रीलिम्स 2023 के लिए, उसके लिए हमने एक अलग से वेबिनार लिया था, एक वीडियो भी हमने उसके लिए रिलीज किया है, इसी वेबिनार का वीडियो है वो, तो अगर आप चाहो उसको देख सकते हो। स्टूडेंट्स का कहना था कि काफ़ी एनरिचिंग वो वीडियो था, काफ़ी एनरिचिंग वेबिनार था, तो आप चाहो तो उसको देख सकते हो। आपको काफ़ी ज़्यादा एक एक्सपोजर, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सेटल हो जाएंगी आपके दिमाग में कि एक्चुअल में करना क्या है इन 90 डेज में, how to best strategize your preparation for UPSC prelims 2023 और कैसे आप शॉर्ट शॉर्ट तरीके से प्रीलिम्स निकाल सकते हो। इसकी लिंक जो है मैं यहाँ डाल दूंगी, ठीक है, इस वीडियो को देखना ज़रूर, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। ओके, अच्छा दूसरी चीज़ ये कि पहले पहले एक बता देती हूँ, पहले तो हमने 10 प्रीवियस क्वेश्चंस का एक इनिशिएटिव शुरू किया है हमारे Telegram चैनल पे। जिन्होंने Telegram चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया है ज़रूर से कर लेना। Telegram चैनल का नाम है IAS sure shot by Mayuri Bhagwani. Okay, तो ये जो है नाम है और आप इसको ज्वाइन करेंगे तो आपको हर रोज़ 10 प्रीवियस क्वेश्चंस की हम क्विज लेंगे। कल मैंने 5 क्वेश्चंस के बाद ही क्विज रोक दी क्योंकि मुझे जब तक रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा मैं मेहनत क्यों करूँ। तो देखो मेहनत हम लोग कर रहे हैं आपके लिए, अगर आप लोगों को इंटरेस्ट नहीं है तो हम मेहनत नहीं करते हैं, ठीक है, हमें तो निकालना नहीं है प्रीलिम्स, आपको निकालना है, तो कम से कम इतना तो कर ही सकते हो कि प्रीवियस क्वेश्चन अटेम्प्ट करो क्विज में, ओके, और अटेम्प्ट करोगे सही होगा तो बहुत अच्छा, और गलत होगा तो उसका एक्सप्लेनेशन तुरंत आपके सामने आ जाएगा, आपको आगे के लिए हेल्प मिलेगी। तो अगर आज भी मैं ये पांच क्वेश्चन पहले पोस्ट करूंगी, अगर मैं देखूंगी अगर मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो ही मैं आगे के पांच क्वेश्चन पोस्ट करूंगी, वरना वहीं पे रोक दूंगी। और ये भी पांच पांच क्वेश्चन भी मैं अभी कुछ दिनों के लिए ट्राई करूंगी, अगर रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो इसको विद इन अ वीक हम बंद कर देंगे। ओके, दूसरी चीज़ ये कि जिनको नहीं पता LAKSHYA PROGRAM के बारे में, LAKSHYA PROGRAM हमारा एक current affairs बेस्ड प्रोग्राम है और ये current affairs बेस्ड प्रोग्राम जो है इसमें हम आपको बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं कि 28 टू 30 आवर्स में हम आपका डेढ़ साल का करंट अफेयर कवर करवा रहे हैं। कैसे? थ्रू 40 video लेक्चर्स। ये 40 वीडियो लेक्चर्स जो है आधे आधे घंटे के होते हैं, 40 टू 50 वीडियो लेक्चर्स होंगे, आधे घंटे से मतलब 30 टू 40 मिनट्स के ये वीडियो होते हैं, तो लगभग आप समझो 28 टू 30 आवर्स में आपका पूरा करंट अफेयर तैयार हो जाएगा डेढ़ साल का। इसके लिए आपको अलग से एफर्ट नहीं करना है, खाना खाने बैठते हो, ब्रेक लेते हो, कुछ भी करते हो, तो ये 30-40 मिनट्स में अपना ये LAKSHYA PROGRAM का एक लेक्चर देख के खत्म कर दो और उसी की डेली क्विज आपको इस LAKSHYA PROGRAM में मिलेगी। अगर एनरोल करना चाहते हो तो सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और तीसरी एक और चीज़ कि हमने एक मेंटोरशिप प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम है आरंभ, और इस Aarambh Program में हम वन टू वन मेंटोरशिप दे रहे हैं फॉर स्पेशली प्रीलिम्स, और इसमें नीड स्पेसिफिक एक एक स्टूडेंट के पहले मेंटोरशिप सेशन होगा और उसके बाद हम आपके शेड्यूल्स तैयार करेंगे कि what should you go for, किस तरह से आपको पहले कौन से सब्जेक्ट को एड्रेस करना चाहिए, कैसी प्रिपरेशन होनी चाहिए, जीएस में क्या करना चाहिए, सीसैट में क्या करना चाहिए। इसी के साथ ये भी समझेंगे कि अगर आपको जीएस में किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में दिक्कत आ रही है कैसे उसको केटर करो, टेस्ट अगर दे रहे हो तो टेस्ट के असेसमेंट में भी आपको हमारे मेंटर्स मदद करेंगे, जिसमें मैं जो है हफ्ते हफ्ते में एक बार आपका एक सेशन लूंगी, जूम सेशन। ओके, तो अगर आपको इसके लिए एनरोल करना है तो इसके लिए डायरेक्ट एनरोलमेंट की कोई लिंक नहीं है Aarambh Program के लिए। हम बेसिकली 7 सीट्स लेकर आए हैं, 7 लोगों को ही हम सिलेक्ट करेंगे और अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो Google Form भर सकते हो। अगर आपका सिलेक्शन होता है तभी आप इसमें एनरोल करोगे। ओके, बढ़ते हैं आगे। अच्छा, ये जो स्लाइड है ये खाली क्यों है? ये स्लाइड खाली इसीलिए है क्योंकि यहाँ पे पिंच ऑफ पॉजिटिविटी मैं ऐड करना भूल गई हूँ। तो आज का पिंच ऑफ पॉजिटिविटी क्या है? आज का पिंच ऑफ पॉजिटिविटी है कि the day you plant the seed, the day you plant the seed is not the day, is not the day that you eat the fruit. मतलब जिस दिन आपने सीड लगाया है, जिस दिन आपने बीज बोया है, उसी दिन आपको फल खाने को नहीं मिलता। तो कई बार क्या होता है, हमको लगता है हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, आज भी 12 घंटे पढ़ाई करी, कल 10 घंटे पढ़ाई करी, परसों इतना टाइम पढ़ाई करी, तो मुझे फल क्यों नहीं मिल रहा, मॉक्स में मार्क्स क्यों नहीं आ रहे। इसीलिए क्योंकि आज की आज आपने जो काम किया उसका रिजल्ट आपको आज की आज देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म रिजल्ट आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो the day you plant the seed is not the day when you eat the fruit. Okay, बढ़ते हैं आगे। आज का पहला आर्टिकल है The Hindu का, इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड ये आर्टिकल है, China blast US agencies COVID nineteen lab leak report. तो बेसिकली हुआ क्या है, चाइना ने बेसिकली यूएस के ऊपर एक तरह से अटैक करते हुए कहा कि भाई यूएस से तुम क्या पॉलिटिसाइज कर रहे हो साइंस को, साइंस को क्यों पॉलिटिसाइज कर रहे हो। अच्छा, साइंस की बात हो रही है तो साइंस के बारे में बता दूं, आज है 28 February और 28 February को मनाया जाता है नेशनल साइंस डे। ये नेशनल साइंस डे क्यों मनाया जाता है ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, और जिनको नहीं पता कि नेशनल साइंस डे क्यों मनाया जाता है तो जाके हमारा यूट्यूब चैनल पे कम्युनिटी पोस्ट वाला जो सेक्शन होता है ना, कम्युनिटी वाला, उस पर जाके चेकआउट करो, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि नेशनल साइंस डे क्यों मनाया जाता है और इस बार नेशनल साइंस डे पे क्या खास हो रहा है। और जिनको पता है मुझे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बताओ कि नेशनल साइंस डे मनाया क्यों जाता है। ऑल राइट, बढ़ते हैं आगे। तो चाइना को बेसिकली ना, चाइना ने यूएस को एकदम लताड़ा है कि भाई तुम क्या साइंस को पॉलिटिसाइज कर रहे हो। अब देखो ये पॉलिटिसाइज किया जा रहा है या सच है ये नहीं पता हमको, लेकिन मुद्दा क्या है? मुद्दा ये है कि यूएस ने, यूएस की एक स्पे-, यहाँ पे साइंटिफिक एजेंसी है जो कि मेजरली इंटेलिजेंस एजेंसी की तरह भी काम करती है और इसका काफ़ी यूएस की नेशनल लेबोरेटरीज के साथ नेटवर्किंग है, काफ़ी एक्सपर्टीज इसके पास माना जाता है कि इस एजेंसी के पास है। ये एजेंसी ने क्लेम किया है कि कोविड का जो वायरस था, कोरोना वायरस जो था, ये चाइना की एक लैब से लीक हुआ था। ओके, अब लीक हुआ था या लीक किया गया था ये नहीं पता, लेकिन इनका कहना था कि पैंडेमिक जो हुआ था, कोविड पैंडेमिक, वो हुआ था because of a laboratory leak. और ये जो लेबोरेटरी लीक थ्योरी है ये पहले भी आई थी सामने, लेकिन इसको दबा दिया गया था। डब्ल्यू एच ओ जो है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने बोला कि भाई एक इन्वेस्टिगेशन कर लेते हैं। बहुत प्रेशर जब पड़ा ना डब्ल्यू एच ओ के ऊपर, तब इन्होंने इन्वेस्टिगेशन किया और इन्वेस्टिगेशन करने के बाद डब्ल्यू एच ओ ने पाया कि ऐसा लैब से तो सीधे कोई एविडेंस मिले नहीं है कि यहाँ से लीक हुई, हुआ हो वायरस। लेकिन कहा फिर ये भी जा रहा था कि डब्ल्यू एच ओ जो है ना, उसमें जो हेड थे डब्ल्यू एच ओ के हेड, वो इथियोपिया के लीडर रहे हैं और इथियोपिया के वो जो लीडर हैं काफ़ी इन्फ्लुएंस्ड रहे हैं चाइना से पहले, क्योंकि चाइना ने पहले इथियोपिया के ऊपर बहुत फेवर्स किए हैं। तो जो डब्ल्यू एच ओ के हेड्स हैं, लीडर्स हैं, उनका चाइना के साथ वेस्टेड इंटरेस्ट था, इसीलिए डब्ल्यू एच ओ ने बातें दबाई है। ये भी एलिगेशन लगता है, देखो मैं नहीं कह रही ऐसा हुआ, ऐसा एलिगेशन लगता है, ऐसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज बताई जाती हैं। ओके, तो बेसिकली ये जो लैब ओरिजिन वाली बात है ये पहली बार सामने नहीं आई है, इसके पहले भी कई बार आया। लेकिन चाइना अभी क्या कह रहा है, चाइना ये कह रहा है कि भाई आप ये क्या कर रहे हो, आप ये क्यों कर रहे हो। ऐसे तो हम भी कह सकते हैं कि आपने वायरस निकाला है, यूएस ने वायरस निकाला है ये वाला, ठीक है, इनफैक्ट कह भी रहे हैं। तो बेसिकली चाइना बोल रहा है कि ये जो आपका लैब लीक नैरेटिव है अब इसको बंद कर दो, और ये जो पॉलिटिसाइज कर रहे हो आप साइंस को, ओरिजिन ट्रेसिंग थ्योरीज को आप पॉलिटिसाइज कर रहे हो, वो मत करो। चाइना के अगेंस्ट जो आप रेपुटेशन स्पॉइल करने की कोशिश कर रहे हो चाइना की, वो मत करो। तो यहाँ पे साइंटिफिक कम्युनिटी जो है उनका अलग-अलग दावा रहा है।
कुछ लोग मानते हैं कि ये कोई लैब लीक नहीं था, ये नेचुरल ट्रांसमिशन से हुआ है। मतलब कि जो कोविड था वो जूनोटिक काइंड ऑफ वायरस रहा है, जिसमें एनिमल्स से लेकर ह्यूमंस तक ये जो वायरस है वो फैला है। और इस चीज़ को सपोर्ट ये भी थ्योरी करती है कि वुहान का जो यहाँ पे मार्केट है, जो एनिमल मार्केट है, जहाँ पे एनिमल्स बिकते हैं, ठीक है, वो जो एनिमल फूड मार्केट है वहाँ से ये वायरस निकला, कोविड वायरस, इसीलिए माना जा रहा है कि नेचुरल ट्रांसमिशन हुआ है। लेकिन कुछ लोग मानते हैं कि नहीं, यहाँ पे लैब लीक हुई है, क्योंकि यहाँ पे वुहान में ही यहाँ की सबसे बड़ी टॉप चाइनीज रिसर्च लेबोरेटरी है और माना जा रहा है कि यहाँ से ही लैब लीक हुआ है, क्योंकि इसमें भी प्रॉपर ऐसा नहीं कि यहाँ पे रूल आउट कर दिया जा सकता है इस थ्योरी को। ओके, तो ये पूरा आर्टिकल था। लेकिन देखो यहाँ पे जो आर्ग्यूमेंट्स हैं जो सपोर्ट करते हैं इस चीज़ को कि कोरोना वायरस जो है वो लैब से ही लीक हुआ है वुहान की, उसके लिए कुछ आर्ग्यूमेंट्स हैं। पहला आर्ग्यूमेंट ये है कि कई सारे जेनेटिकली इंजीनियर्ड एग्जिस्टिंग पैथोजन हैं जो और आसान हो गए हैं, जिनको लीथल बनाना और जिनको डिफिकल्ट बनाना, ट्रीट करना डिफिकल्ट बनाना, ट्रीटमेंट डिफिकल्ट बनाना बहुत आसान हो गया है। ठीक है, तो कई सारे ऐसे genetically engineered virus, genetically engineered pathogen आजकल आ गए हैं because of the advancement of science and technology. आप अब पैथोजन बना सकते हो और उन पैथोजन्स को इतना डेडली बना सकते हो कि वो पूरी दुनिया को खत्म कर सकें। ओके, दूसरी चीज ये, दूसरा इसीलिए भी इसको माना जा रहा है कि ये हो सकता है क्योंकि जो वुहान लैब है वहाँ के जो लीडर थे, हेड रिसर्चर थे, उन्होंने भी एक इंटरव्यू में बोला कि भाई हम जो है एक नोवल लाइफ थ्रेटनिंग और पेंडेमिक क्रिएटिंग वायरसेस बनाने के लिए रिसर्च कर रहे हैं। इन्होंने नहीं बोला हमने बनाया है, इन्होंने बोला था हम रिसर्च कर रहे हैं। तीसरी चीज इन्होंने ही ये भी बताया कि यहाँ पे बायोसेफ्टी लेवल फोर है, लेकिन कई बार यूएसए ने, यूएसए की जो इंस्पेक्टर्स हैं, यूएस की जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने, उन्होंने पाया कि चाइना की इन लैब्स में जो सेफ्टी स्टैंडर्ड है कई बार डेफिशिएंट रहे हैं और इसके अगेंस्ट कोई भी रेमेडियल मेजर्स नहीं लिए गए हैं। तो हो सकता है कि चाइना इस तरह के वायरस पे खोज कर रहा हो, रिसर्च कर रहा हो और गलती से लीक हो गया हो। ये नहीं कह रहे कि जानबूझ के, लेकिन गलती से लीक हो गया हो, ये भी हो सकता हो। ओके, चौथी चीज ये कि चाइना जो है रिलक्टेंट रहा है, अभी तक चाइना ने कोई डाटा शेयर नहीं किया है, कोई फैक्ट शेयर नहीं किए हैं और इन्वेस्टिगेशन के ऊपर भी अभी सवाल उठते आ रहे हैं। पांचवी चीज ये कि डब्ल्यू एच ओ ने जो फाइंडिंग्स पता लगाई, जो भी इन्वेस्टिगेशन की, तो डब्ल्यू एच ओ के ऊपर भी ये आरोप लग रहा है कि डब्ल्यू एच ओ के जो टीम मेंबर्स थे, इन्वेस्टिगेशन टीम के मेंबर्स, उनके वेस्टेड इंटरेस्ट रहे हैं चाइना के साथ, इसीलिए वो बात खुलने नहीं दे रहे, सप्रेस कर रहे हैं। और सिक्स्थ चीज ये भी बोली जा रही है कि जैसे स्मॉल पॉक्स है और छोटे छोटे वायरसेस जो हैं ये कहाँ से आए हैं, ये लैब्स से निकले हुए वायरसेस हैं जो गलती से लैब्स से निकले हैं। तो जब ये निकल सकते हैं तो कोरोना वायरस क्यों नहीं निकल सकता? तो ये सारे आर्ग्यूमेंट्स रखे जाते हैं कि भाई चाइना की लैब लीक थ्योरी हो सकता है कि सच हो। ओके, चाइना की नहीं बाकी कंट्रीज बोल रहे हैं, चाइना तो इसको अपोज कर रही है।
अब यहाँ पे एक कन्वेंशन आता है news में जिसका नाम है biological and toxin weapon convention. तो ये जो biological and toxin weapon convention है ये news में इसीलिए आता है क्योंकि ये इकलौता कन्वेंशन है जो इस तरह के जो वेपन है, जैसे जो बायोलॉजिकली मास डिस्ट्रक्शन के जो वेपन है उनके ऊपर रोक लगाने की बात करता है। और ये इसीलिए news में आया जब से ये कोविड की लैब लीक थ्योरी बाहर आई है ना, तब से ये कहा जा रहा है कि हमको बायोलॉजिकल एंड टॉक्सिक जो टॉक्सिन वेपन कन्वेंशन है इनको और स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। कन्वेंशन है ये अच्छी बात है, लेकिन स्ट्रेंथ स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। तो ये कन्वेंशन 1975 में फोर्स में आया। और ये जो ट्रीटी है, कन्वेंशन है, ये बोलता है कि जितने भी बायोलॉजिकल वेपन हैं, ये जो वायरसेस वगैरह हैं, पैथोजन हैं, उनके डेवलपमेंट, उनके प्रोडक्शन, उनके एक्विजिशन, ट्रांसफर और स्टॉक पाइलिंग को प्रोहिबिट करता है ये कन्वेंशन। 183 सिग्नेटरीज हैं जिसमें यूएस, रशिया, यूक्रेन भी आते हैं। और ये पहली मल्टीलेटरल ट्रीटी है जो डिसआर्मामेंट ट्रीटी है जिसमें कि पूरी की पूरी कैटेगरी जो है वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन की, इसको बैन किया गया है। इसकी कोई इम्प्लीमेंटेशन बॉडी नहीं है और इसकी कॉन्फ्रेंस भी पाँच साल में एक बार होती है। तो इसीलिए ये बॉडी अच्छी है, ये कन्वेंशन अच्छा है, लेकिन इसके पास ज़्यादा टीथ है नहीं, ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन कर नहीं पा रही है ये कन्वेंशन। अच्छा, 183 जो बॉडीज हैं, 183 जो सिग्नेटरीज हैं, उसमें से इंडिया भी एक सिग्नेटरी है। इंडिया ने इसको साइन भी किया है और साथ में रेटिफाई भी किया हुआ है। <coughs> और ये भी याद रखना कि अभी तो चाइना के लिए भी news में है, इसके अलावा रशिया के ऊपर भी ये आरोप लगते हैं कि रशिया भी बायोलॉजिकल वेपन यूज कर रहा है यूक्रेन में, तो रशिया के ऊपर भी, रशिया के कारण भी ये जो बॉडी है, कन्वेंशन है, ये news में रहा है। ओके, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा जो इशू है that is regarding ED, enforcement directorate के रिगार्डिंग इशू है। पेज वन पे आज दिखा ये गवर्नेंस के रिलेटेड इशू है। तो Supreme Court raps government on plea on ED chief term. तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का जो टर्म है वो बढ़ाने की कोशिश कर रहा है कौन? गवर्नमेंट जो है उसको बढ़ाने की कोशिश कर रही है फिर से एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का जो टर्म है। और सुप्रीम कोर्ट में इसने, सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर गवर्नमेंट को लगाई है लताड़। सुप्रीम कोर्ट ने शार्पली रिएक्ट करते हुए कहा कि भाई जब हमारे सुप्रीम कोर्ट में ही आपको सितंबर 2021 में ये कहा गया था कि अब कोई भी एक्सटेंशन आप अभी जो प्रेजेंट में एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट हैं मिस्टर मिश्रा जी, उनको आप अब और कोई भी टेन्योर एक्सटेंशन या टर्म एक्सटेंशन नहीं दोगे, ये कहा गया था आपको 2021 सितंबर में। उसके बाद आपने क्या किया, 2021 नवंबर में एक आप एक ऑर्डिनेंस लेकर आए। ऑर्डिनेंस के थ्रू आपने जो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन में अमेंडमेंट्स करी और उस एक्ट में अमेंडमेंट करके आपने बोला कि हम इस एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो अभी हैं मिस्टर मिश्रा उनका टेन्योर बढ़ा रहे हैं। तो मतलब एक तो आपने जुडिशरी को बाईपास किया, दूसरा आपने पार्लियामेंट को भी बाईपास किया क्योंकि आप एक ऑर्डिनेंस के थ्रू इस तरह के अमेंडमेंट कर रहे हो। तो बेसिकली एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का जितना टेन्योर आपको बढ़ाना था आपने बढ़ा लिया, अब आप और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का टेन्योर नहीं बढ़ा सकते। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि भाई जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है इनके ऊपर आरोप लगते हैं कि ये जो है काफी पॉलिटिसाइज हो गई है ये बॉडी, क्योंकि यहाँ पे ऐसे आरोप लगते हैं कि गवर्नमेंट जो है, जो रूलिंग गवर्नमेंट पार्टी है, वो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को यूज कर रही है अपोजिशन के खिलाफ, क्योंकि आप देखते हो कई सारे इस तरह की रेड्स पड़ती हैं।
अपोजिशन पार्टी के पॉलिटिशियंस के ऊपर, मेंबर्स के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर हो गया, आप देखते हो कांग्रेस के कई सारे लीडर्स के ऊपर रेड पड़ी है। तो ये कहना है ईडी के ऊपर जो आरोप लगते हैं कि ये एक पॉलिटिसाइज्ड टूल बन गया है गवर्नमेंट का अपोजिशन को दबाने के लिए, ये कहीं ना कहीं फिर तो सच हो जाता है, क्योंकि गवर्नमेंट इनको रिटायर ही नहीं कर रही, गवर्नमेंट इनका टेन्योर ही नहीं खत्म कर रही है, गवर्नमेंट एक तरह से इसको एक पॉलिटिसाइज्ड इंस्ट्रूमेंट की तरह यूज कर रही है। तो ऐसा करोगे तो एलिगेशन तो लगेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है अब आप ईडी का टेन्योर और नहीं बढ़ा सकते हो। ओके, तो अब ईडी क्या है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है क्या? बेसिकली एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का जो ऑफिस है ये 1957 में बना और पहले पहले इनका काम था कि जो भी फॉरेन एक्सचेंजेस होते हैं, फॉरेन एक्सचेंज रिलेटेड वायलेशंस होते हैं, ऐसे केसेस को यहाँ पे चेक करना, इन्वेस्टिगेट करना। और ये जो केसेस हुआ करते थे ना, ये सिविल प्रोविजन हुआ करता था, सिविल ऑफेंस होता था। फिर 1956 में, पहले अगर आप देखोगे 1956 में ईडी बनने से पहले ये एनफोर्समेंट यूनिट का नाम हुआ करता था पहले, और ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंतर्गत आता था। अभी जो है ईडी आता है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंतर्गत। देखो दोनों ही डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर हो या डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू हो, दोनों ही आते हैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत। लेकिन पहले एनफोर्समेंट यूनिट हुआ करता था ईडी और आता था डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंतर्गत। अब जो है ये ईडी बन चुका है और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंतर्गत आता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में। नाउ 2002 में क्या हुआ, 2002 में एक एक्ट पास हुआ जिसका नाम होता है PMLA, prevention of money laundering act. ये मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट जो है इसमें फिर एक्स्ट्रा पावर्स दी गई ईडी को। ये कहा गया कि जो भी फाइनेंशियल फ्रॉड हैं, मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड फ्रॉड्स हैं जो कि क्रिमिनल होते हैं इन, इन नेचर, उनको भी आप अब टेकअप कर सकते हो, इन्वेस्टिगेट कर सकते हो। तो जब शुरुआत में ईडी बना था तब सिर्फ सिविल ऑफेंसेस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए बना था, लेकिन धीरे धीरे इसकी पावर्स बढ़ती गई और स्पेशली जब पीएमएलए आया, जो prevention of money laundering act आया, इसके बाद इसकी जो पावर्स थी उसमें क्रिमिनल एक्ट्स को, क्रिमिनल ऑफेंसेस को भी इन्वेस्टिगेट करने की इनके पास पावर आ चुकी थी। अभी जो है इसके बाद उसके पास उसके फेरा के रिगार्डिंग इश्यूज आ गए, फेरा से रिगार्डिंग पावर्स आ गई, जो एक्सचेंज कंट्रोल लॉज हैं, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, उसके अंतर्गत जो भी पावर्स हैं वो आ गई यहाँ पे किसके पास, ईडी के पास। इसके अलावा मल्टी डायमेंशनल ऑर्गेनाइजेशन अब बन चुका है ईडी, जिसके अंतर्गत जितने भी इकोनॉमिक ऑफेंसेज हैं वो इन्वेस्टिगेट करने की पावर आज के टाइम पे ईडी के पास है। पहला है पीएमएलए की पावर है इसके पास, prevention of money laundering act की पावर है। दूसरा फ्यूगिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर एक्ट के अंतर्गत पावर्स हैं ईडी के पास इन्वेस्टिगेट करने की। इसके अलावा फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है और उसके बाद है फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट। ये चार एक्ट्स हैं जिसके अंतर्गत ईडी के पास बहुत सारी पावर्स अभी के टाइम पे हैं to investigate all the financial frauds. Okay, अब देखो ईडी का जो रोल है और फंक्शन है अगर उसकी बात करें तो पहली चीज जो ईडी कर सकता है वो है समन कर सकता है किसी को भी, सर्च कर सकता है, सीजर कर सकता है प्रॉपर्टी वगैरह का। दूसरी चीज ईडी जो है किसी को भी अरेस्ट या डिटेन कर सकता है। तीसरी चीज ईडी किसी की भी प्रॉपर्टी को अटैच कर सकता है। और चौथी चीज कि ईडी चार्जशीट भी फाइल कर सकता है किसी के against under PMLA, prevention of money laundering act के अंतर्गत ये सब पावर्स यहाँ पे ईडी को, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को मिली हुई हैं। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट इशू की तरफ, which is related to art and culture. देखो 1300 साल पुराना एक बुद्धिस्ट स्तूपा मिला है उड़ीसा के जजपुर में। तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को 1300 साल पुराना एक बुद्धिस्ट स्तूपा मिला है उड़ीसा। तो उड़ीसा के जजपुर में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को 1300 साल पुराना एक बुद्धिस्ट स्तूपा मिला है, जो कि यहाँ पे कैसे मिला इनको, यहाँ पे जजपुर के आसपास एक खोंडालाइट स्टोन की एक माइन है, खोंडालाइट स्टोन यहाँ पे बहुत मिलते हैं। ये खोंडालाइट स्टोन्स जो है ना, ये हेरिटेज बिल्डिंग्स वगैरह में बहुत यूज होते हैं। तो ये खोंडालाइट स्टोन्स की माइनिंग हो रही थी यहाँ पे उस टाइम पे। इनको ट्वेल्थ सेंचुरी के जो हमारा जगन्नाथपुरी मंदिर है ना ट्वेल्थ सेंचुरी का, ये जगन्नाथपुरी मंदिर को रेनोवेट करने के लिए ये खोंडालाइट माइन से खोंडालाइट स्टोन्स लाए जा रहे थे। वहां पे माइनिंग करते दौरान ही ये स्तूपा निकल के आया, स्तूपा बाहर आया बेसिकली। तो ये साढ़े चार मीटर टॉल स्तूपा है और इनिशियल असेसमेंट से समझ में आ रहा है कि सेवेंथ या एट्थ सेंचुरी का बना हुआ स्तूपा है। आर्कियोलॉजिकल असेट्स जो है यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसी एरिया के पास में पड़ता है ललितगिरी। ललितागिरी जो है ये जो है ये मेजर बुद्धिस्ट कॉम्प्लेक्स है और यहाँ पे बहुत सारे स्तूपाज और मोनास्ट्रीज मिलते हैं आपको बुद्धिस्ट से रिलेटेड। आपको पता होगा कि इंडिया में जो बुद्धिज्म का लगभग एंड का पीरियड आया उसमें सिर्फ पाला डायनेस्टी थी। पाला डायनेस्टी जो कि उड़ीसा से थी, इसी डायनेस्टी में सबसे ज़्यादा माना जाता था बुद्धिज्म को। तो इसीलिए टुवर्ड्स द एंड जो पाला डायनेस्टी है उड़ीसा के आसपास वाली, वहां पे आपको मेजर रेलिक्स वगैरह मिलते हैं बुद्धिज्म से रिलेटेड। तो यहाँ पे ये ललितागिरी जो है इनका भी यहाँ पे सारे मेजर बुद्धिस्ट कॉम्प्लेक्स आपको मिलते हैं। और जो बुद्धिस्ट स्तूपा है ये डिस्कवर जब हुआ तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कहा कि भाई उड़ीसा गवर्नमेंट को थोड़ा सा केयरफुल रहना चाहिए। जब आपको पता है कि यहाँ पे ललितागिरी जो एरिया है, जो ऑलरेडी बुद्धिस्ट एरिया है, काफ़ी फेमस एरिया है ललितगिरी, वो जब आपको पता है कि यहाँ पे नए नए स्तूपाज और माइन और नए नए स्तूपाज मोनास्ट्री मिलते रहते तो आप यहाँ माइनिंग करा कैसे रहे हो, ओके। तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये कहा कि स्टेट गवर्नमेंट जो है, उड़ीसा स्टेट गवर्नमेंट, उनको पहले यहाँ पे एक हेरिटेज असेसमेंट करना चाहिए था, उसके बाद आर्कियोलॉजिकल इंटरेस्ट को देखने के बाद उसके बाद फिर यहाँ पे माइनिंग करते। इन्होंने तो सीधे माइनिंग शुरू कर दी। तो यहाँ पे लोकल आर्टिशियंस ने भी रोकने की कोशिश करी थी, जो हेरिटेज एक्टिविस्ट है उन्होंने भी रोकने की कोशिश करी थी। उन्होंने बोला सारे खोंडालाइट स्टोन्स आप यहाँ से ले जाओगे तो यहाँ का तो लाइवलीहुड भी खत्म हो जाएगा। और खोंडालाइट स्टोन्स की अगर बात करें तो ये वो स्टोन है जो एंशिएंट टेम्पल कॉम्प्लेक्सेस को बनाने में यूज होते हैं। सो, ये खोंडालाइट स्टोन से ही आप एंशिएंट जो मंदिर देखते हो ना वो बने हुए होते हैं, ठीक है। और अभी लेकिन इसमें ये कहा जा रहा है कि जगन्नाथपुरी जो टेम्पल है उसको रेनोवेट करना है, उसको एक वर्ल्ड हेरिटेज सिटी बनाना है, पूरे जो पूरी एरिया है ना जो उड़ीसा का, उसको एक वर्ल्ड हेरिटेज सिटी बनाना है। और उसके लिए एक स्कीम लाई गई है जिसका नाम है augmentation of basic amenities and development of heritage and architecture. ये लाया गया है पुरी में और यहाँ पे एम है कि तीन साल में इसको वर्ल्ड हेरिटेज सिटी बनाया जाए और इसके लिए तीन हजार करोड़ रुपए स्टेट गवर्नमेंट ने अलोकेट किए हुए हैं। तो बेसिकली ये खोंडालाइट स्टोन्स का पूरा ये मामला है और खोंडालाइट स्टोन्स जो है इनको मेजरली एस्थेटिक वैल्यू प्रोवाइड करते हैं किसी भी हेरिटेज सिक्योरिटी साइट पे। तो अभी जो है जगन्नाथपुरी मंदिर में, पुरी लेक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में, अथरनाला हेरिटेज प्रोजेक्ट में, इन सभी एरियाज में खोंडालाइट स्टोन्स की ज़रूरत पड़ रही है और इसीलिए यहाँ से ये खोंडालाइट स्टोन्स लाए जा रहे हैं। और ये जो खोंडालाइट स्टोन है ये ललितगिरी के पास में पड़ते हैं और ललितगिरी एक इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट साइट है। ओके, तो ये ललितगिरी के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। ललितगिरी या ललितागिरी इसको कहते हैं, ये मेजर बुद्धिस्ट कॉम्प्लेक्स है, कहाँ पे? उड़ीसा में है। और ये उड़ीसा में जो बुद्धा इमेजेस आपको मिलती हैं वो मेजरली इस ललितगिरी के आसपास ही मिलती है। कई सारे मोनास्ट्रीज, विहार भी हैं और ये इस रीजन की one of the oldest Buddhist site है। यहाँ पे रत्नागिरी भी पड़ता है एक और एक उदयगिरी भी पड़ता है। रत्नागिरी, उदयगिरी और ललितगिरी ये तीनों मिलके यहाँ पे बनाते हैं डायमंड ट्रायंगल। डायमंड ट्रायंगल जो है ये तांत्रिक बुद्धिज्म से रिलेटेड साइट्स हैं जो कि पुष्पगिरी यूनिवर्सिटी के साथ आती हैं। तो पुष्पगिरी यूनिवर्सिटी जो है इसमें रत्नागिरी, उदयगिरी और ललितागिरी तीनों आते हैं और इनसे तीनों से मिलकर बनता है डायमंड ट्रायंगल, जिसमें कि तांत्रिक बुद्धिज्म की बात की गई है। ओके, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट इशू जो है that is again related to governance और ये है अग्निपथ के बारे में। अग्निपथ स्कीम जो है ये नेशनल इंटरेस्ट में है, कहा है दिल्ली हाई कोर्ट ने। तो दिल्ली हाई कोर्ट का कहना है, दिल्ली हाई कोर्ट में बेसिकली कई सारी पीआईएल्स लगाई गई थी जब अग्निपथ स्कीम आई थी, तब पीआईएल्स का कहना था कि जो अग्निपथ स्कीम है ये कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है, लोगों से उनका लाइवलीहुड छीनती है, लोगों को कहीं का नहीं छोड़ेगी चार साल के बाद, जो भी अग्निवीर होंगे चार साल के बाद वो रिटायर हो जाएंगे, तो चार साल के बाद वो अनएम्प्लॉयड रह जाएंगे and so on. Delhi high court ने बोला कि भाई ऐसा कुछ नहीं है, जो इसके फायदे हैं ना अग्निपथ स्कीम के वो बहुत ज्यादा हैं देन द नुकसान, ठीक है, जितने भी डीमेरिट्स हैं उससे बहुत ज्यादा है मेरिट्स। तो आप उसको देखिए, ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ पे चार साल बाद सब अनएम्प्लॉयड रह जाएंगे, चार साल बाद कितनी वैल्यू ऐड करेंगे वो सोसाइटी में, ये सोचने वाली बात है, क्योंकि उनके अंतर्गत एक्चुअल में पेट्रियोटिज्म आ जाएगा, सिर्फ कहने वाला और स्टेटस डालने वाला नहीं, स्टोरीज डालने वाला नहीं, एक्चुअल वाला पेट्रियोटिज्म आ जाएगा। तो ये कहना है दिल्ली हाई कोर्ट का। अब देखो ये अग्निपथ स्कीम की बात करें तो अग्निपथ स्कीम में जो सोल्जर्स को यहाँ पे लाया जाएगा, रिक्रूट किया जाएगा, उनको कह रहे हैं अग्निवीर। अग्निवीर को जो है चार सालों के लिए एनरोल किया जा रहा है, अग्निवीर को चार साल के लिए रिक्रूट किया जा रहा है, जिसमें इनका ट्रेनिंग पीरियड भी इंक्लूडेड है। तो टोटल चार साल का इनका पीरियड रहेगा, जिसमें पच्चीस परसेंट अग्निवीर को ही ये चांस मिलेगा कि आगे के लिए वो रेगुलर कैडर के लिए एनरोल कर सकते हैं, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट को छोड़नी पड़ेगी आर्म्ड फोर्सेस। तो सैलरी क्या है, सैलरी सत्तर परसेंट तो को इन, तो इनको हैंड में मिलेगी, इन हैंड, और बाकी तीस परसेंट जाएगी सेवा निधि फंड में। सेवा निधि फंड जो है पैकेज जो है उसके अंतर्गत चार साल के बाद इनको eleven point seven one lakh rupees अलग से मिलेंगे। तो बेनिफिट्स ये है कि ये जो है ये स्कीम ये एम्पावर करेगी यूथ को, स्किल करेगी यूथ को, मिलिट्री एथोस डालेगी हमारे यूथ में, सिविल सोसाइटी में, और बैटल प्रिपेयर्डनेस के लिए हमको तैयार करेगी आगे के आने वाले डायनामिक्स के हिसाब से। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट इशू की तरफ, which is an editorial regarding e waste rules. तो यहाँ पे new set of e waste rules जो आया है उससे रिलेटेड ये आर्टिकल है, एडिटोरियल है। एनवायरनमेंट से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो।
बेसिकली ये आर्टिकल क्या कहता है? आर्टिकल कहता है कि जो नए ई वेस्ट रूल्स हैं उसमें कुछ पॉजिटिव्स हैं, कुछ नेगेटिव्स हैं। अभी हमको पता है कि ई वेस्ट की जो प्रॉब्लम है ये बढ़ती जा रही है, इसके मैनेज करने की, इसके पैक, पैकेजिंग वगैरह की, इसकी अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा है, डिजिटलाइजेशन बढ़ रहा है, पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ रहा है और उसके साथ ई वेस्ट भी बढ़ रहा है। इसके लिए 2012-11 में ई वेस्ट रूल्स लाए गए थे, ठीक है, और इसमें एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात की गई थी कि जो प्रोड्यूसर है वो रिस्पॉन्सिबल है ई वेस्ट के लिए, तो कंज्यूमर रिस्पॉन्सिबल नहीं है। जैसे मान लो मैंने चार्जर लिया किसी कंपनी से, मोबाइल चार्जर, तो मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। अगर वो कभी चार्जर खराब हो गया तो मैं उसको ऐसे ही फेंक दूँ तो मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। चार्जर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, उस ई वेस्ट को मैनेज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है प्रोड्यूसर जिसने उसको प्रोड्यूस किया है। तो प्रोड्यूसर एक्सटेंडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि प्रोड्यूसर जो है ना वो रिस्पॉन्सिबल रहेगा ई वेस्ट के मैनेजमेंट के लिए। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे कॉम्प्रहेंसिव प्रोविजंस थे ऑथराइजेशन को लेकर। इसके अलावा एक प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन थी कि मतलब ये है कि प्रोड्यूसर जो है सारे कंज्यूमर्स से ई वेस्ट अपना कलेक्ट करके लाएगा। कलेक्ट करने के बाद ये किसी थर्ड पार्टी को, जो फॉर्मल पार्टी है, प्राइवेट पार्टी है, उसको देगा ये टेंडर कि भाई आप इस ई वेस्ट को प्रॉपरली डिकम्पोज कर दो। तो इसके बीच में जो फॉर्मल पार्टी है, ये थर्ड पार्टी और प्रोड्यूसर के बीच में होती थी प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन, जो कि सारा काम करती थी। अभी 2022 में नए रूल्स आए हैं ई वेस्ट रूल्स, और इस ई वेस्ट रूल्स में कई सारी नई चीज़ें हैं। जैसे एक है एक्सटेंडेड जो प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी फ्रेमवर्क आया है इसमें, जिसमें स्टेक होल्डर्स के रजिस्ट्रेशन की बात की गई है। पहले क्या होता था कि बहुत सारे लोग जो ई वेस्ट मैनेजमेंट करते थे या ई वेस्ट की रिसाइकलिंग कर रहे हैं, इसको मैनेज कर रहे हैं, उस उनके पास रजिस्ट्रेशन होता ही नहीं था, उन्होंने सरकार से लाइसेंस लिया ही नहीं होता था, ऑथराइजेशन होता ही नहीं था। जैसे जितनी भी रिपेयर शॉप्स होती थी उनके पास कोई ऑथराइजेशन नहीं था सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से। लेकिन अभी के जो रूल्स आए उन्होंने बोला कि नहीं भाई, आपको रजिस्ट्रेशन कराना, लाइसेंसिंग लेना, ऑथराइजेशन ज़रूरी है, तभी आप ई वेस्ट मैनेज कर सकते हो। दूसरी चीज़ यहाँ पे इशू क्या है ना कि बहुत सारे फॉर्मल रिसाइकलर्स हैं, उनके पास तो है लाइसेंस वगैरह फिर भी है, लेकिन कई सारे इनफॉर्मल ऐसे लोग हैं, रिसाइकलर्स हैं जो ई वेस्ट को रिसाइकल करते हैं, और मेजरली जो रिसाइकलिंग होती है ना वो इनफॉर्मल सेक्टर में ही होती है। अभी सरकार डिजिटलाइज्ड सिस्टम लेकर आई है और इस डिजिटलाइज्ड सिस्टम अप्रोच में इन चैलेंजेस को एड्रेस किया जाएगा कि जितने भी ऐसे इन यहाँ पे ओपैक तरीके से ई वेस्ट मैनेजमेंट हो रहा है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, इनफॉर्मल सेक्टर में हो रहा है, उसको कम करा जाएगा। और ये जो पेपर ट्रेडिंग हो रही है, फॉल्स ट्रायल हो रहा है कि हाँ भाई हमने सारा अपना ई वेस्ट कलेक्ट करके उसको ठीक कर लिया है, ये जो इस तरह की चीज़ें कंपनीज क्लेम कर रही है उसको भी यहाँ पे ठीक किया जाएगा थ्रू दिस डिजिटल पोर्टल। अब देखो यहाँ पे तीसरी चीज़ ये कि यहाँ पे ये कहा जा रहा है दो स्टेजेस होती है मेजरली ई वेस्ट को रिसाइकल करने की। पहले होती है कंपोनेंट रिकवरी जिसमें रेयर अर्थ मेटल्स को रिकवर किया जाता है, और दूसरी होती है रेसिडुअल डिस्पोजल की।
अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि इफिशियंसी के लिए ये जो एक्टिविटीज़ हैं रिसाइकलर्स की, उनको रिकॉर्ड करना ज़रूरी है और ये रिकॉर्ड के बाद फिर रिकवरी भी ज़रूरी है, ठीक है, कि जो रिकवर हो रहे हैं कि नहीं हो रहा है, रेसिडुअल जो डिस्पोजल है वो हो रहा है कि नहीं हो रहा है प्रॉपरली। तो यहाँ पे रिसाइकलर्स जो हैं उनके ऑथराइज होने की बहुत ज़रूरी ज़रूरत है। और एक चीज़ जो यहाँ पे ये जो रूल्स नए आए हैं वो भूल गए, वो है कि जो प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन हुआ करती थी, जो प्रोड्यूसर और जो फॉर्मल ऑथराइज्ड बॉडी है रिसाइकलिंग की, उनके बीच में हुआ करती थी, तो यहाँ पे डबल वेरिफिकेशन हो जाता था कि सब चीज़ें ठीक से हो रही हैं कि नहीं। अब जो है उस प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन को हटा दिया गया है। तो अभी जो है सारा की सारी जो चीज़ें आ जाती है फिर से इनफॉर्मल सेक्टर के पास आ जाती हैं। और आप देखते हो ई वेस्ट से रिलेटेड 95% काम जो है ना इनफॉर्मल सेक्टर में होता है, लेकिन ये इलीगल है क्योंकि ई वेस्ट जो है ना जिस स्टेज पे इनफॉर्मल सेक्टर में जाता है वो बहुत खतरनाक स्टेज होती है, ठीक है। पहले की स्टेजेस खतरनाक नहीं होती क्योंकि उसमें सिर्फ कलेक्शन करना है, सेग्रीगेशन करना है, लेकिन जहाँ डिस्पोजल की बात आती है तो यहाँ पे इनफॉर्मल सेक्टर को ज़्यादा कुछ पता भी नहीं है, टेक्निकल नो हाउस भी नहीं है, तो वो ऐसे ही डिस्पोज कर देते हैं जो कि हमारे देश के लिए, हमारी सोसाइटी, हमारे एनवायरनमेंट के लिए घातक हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे बेटर कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है। अब आप अगर बोलोगे कि सब कुछ फॉर्मल सेक्टर को दे देंगे तो इनफॉर्मल सेक्टर में जो लेबर है, जो अनस्किल्ड है, वो क्या करेगा, क्या कमाएगा, क्या खाएगा। तो इसके लिए करो संभव करके एक प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने ये बोला कि भाई हम इनफॉर्मल सेक्टर को भी ला रहे हैं साथ में, तो इनफॉर्मल सेक्टर को हम ये काम दे रहे हैं कि आप जाके कलेक्ट करके आओ इलेक्ट्रिक वेस्ट, ओके। तो कलेक्शन का काम इनको दे रहे हैं, सेग्रीगेशन का काम इनको दे रहे हैं, लेकिन डिस्पोजल का काम हम करेंगे प्रॉपर टेक्निकल नो हाउस के साथ। तो बेसिकली यहाँ पे पता चलता है कि प्रॉब्लम कहाँ आ रही है। पहली प्रॉब्लम यहाँ आ रही है कि कई सारे जो प्रोड्यूसर्स हैं दिल्ली में, उन्होंने अभी तक अपने कलेक्शन सेंटर्स नहीं बनाए, और अगर कलेक्शन सेंटर्स बनाए तो हेड ऑफिस को ही अपना कलेक्शन सेंटर बनाए जो कि पूरी सिटी से बहुत दूर है। तो कोई भी कंज्यूमर इतना कष्ट नहीं उठाएगा कि अगर उसका चार्जर खराब हो गया तो इतनी दूर हेड ऑफिस में जाके वो चार्जर जमा करे कि लो भाई ई वेस्ट मैनेजमेंट करो, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे डोर टू डोर कलेक्शन होना चाहिए, लेकिन डोर टू डोर कलेक्शन नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि जितना ई वेस्ट को रिसाइकल करने में खर्चा नहीं आएगा ना, उससे ज़्यादा लॉजिस्टिक का खर्चा आ जाएगा, ये ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा आ जाएगा। तीसरी चीज़, कंज्यूमर में इतनी अवेयरनेस भी नहीं है और उसको इन्फॉर्मेशन भी नहीं है कि करना कैसे है काम, ओके। और जो स्टेक होल्डर्स हैं, स्टेक होल्डर्स के पास भी राइट इन्फॉर्मेशन नहीं है प्रॉपर डिस्पोजल को लेकर। इनफॉर्मल सेक्टर इसमें इन्वॉल्व है काफ़ी ज़्यादा, अवेयरनेस, कंज्यूमर अवेयरनेस की कमी है, लॉजिस्टिक्स बहुत महंगे पड़ रहे हैं, स्टेक होल्डर्स को कैपेसिटी बढ़ाने की ज़रूरत है, एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर हमको इंप्रूव करने की ज़रूरत है, और इन सभी के साथ में हमको रोबस्ट कलेक्शन और रिसाइकलिंग सिस्टम लाने की ज़रूरत यहाँ पे है। तो ये था हमारा पूरा editorial regarding e waste management. I hope you liked it. और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देना, यहाँ पे टिक मार्क हो जाना चाहिए, शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर करना, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लो। तो ये तीनों टिक मार्क्स, चेक मार्क्स आ जाने चाहिए। And that was all for today. Thank you for watching and have a very good day.